नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। प्रस्तुत है chanakya neeti के आधुनिक रूपांतरण की एक और वीडियो। chanakya neeti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, धन की देवी लक्ष्मी को प्रसन्न करना है तो आचार्य chanakya की इन बातों को जरूर जानें। दोस्तों, आचार्य chanakya एक योग्य शिक्षक होने के साथ ही एक कुशल अर्थशास्त्री भी थे। उन्होंने अपने Arthashashtra के माध्यम से लोगों को धन का महत्व बताया और इसके संचय और व्यय के बारे में संपूर्ण जानकारी दी। chanakya का मानना है कि व्यक्ति को धन के मामले में सदैव गंभीर रहना चाहिए, क्योंकि भौतिक युग में धन की विशेष भूमिका होती है। दोस्तों, chanakya के अनुसार धन की देवी लक्ष्मी का स्वभाव बहुत चंचल है, इसलिए धन के मामले में व्यक्ति को लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। chanakya neeti कहती है, व्यक्ति को धन अर्जित करने के साथ ही उसके सही प्रयोग की जानकारी होनी चाहिए। धन का सही प्रयोग करना यदि नहीं आता तो धन का कोई भी महत्व तो नहीं होता। इसलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, chanakya neeti के माध्यम से आचार्य chanakya ये बताना चाहते हैं कि परिश्रम से अर्जित किए गए धन का उपभोग करना या फिर व्यय करना धन की रक्षा के समान है। इसी प्रकार किसी तालाब या बर्तन में भरा हुआ पानी उपयोग ना किया जाए तो वो सड़ जाता है। दोस्तों, chanakya के अनुसार व्यक्ति को धन का प्रयोग सोच समझकर करना चाहिए। धन व्यक्ति की जरूरतों को पूरा करने का साधन है। धन का प्रयोग स्वयं और दूसरों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए करना चाहिए। chanakya के अनुसार धन का अत्यधिक संग्रह करना अनुचित है। धन व्यक्ति को उतना ही रखना चाहिए जितना उसकी जरूरत हो। अधिक धन परेशानी का कारण बनता है। दोस्तों, धन का प्रयोग एक कला है, यदि यह नहीं आती तो धनवान होना व्यर्थ है। धन का निवेश भी धन की रक्षा होती है। chanakya जी आगे कहते हैं, धन आने पर अहंकार से बचें। दोस्तों, chanakya के अनुसार धन आने पर कुछ गलत आदतें भी आती हैं, इसलिए सावधान रहना चाहिए। धन पर अहंकार से बचना चाहिए, क्योंकि अहंकार व्यक्ति का सबसे बड़ा दुश्मन है। धन आने पर व्यक्ति को विनम्र होना चाहिए और अर्जित किए हुए धन का प्रयोग मानव कल्याण के लिए करना चाहिए।
आचार्य Chanakya आगे बताते हैं, बुद्धिमान व्यक्ति वही है जो मुसीबत और बुरे वक्त के लिए धन की बचत करता है। Chanakya के अनुसार धन की रक्षा करनी चाहिए। जो धन की रक्षा करते हैं, समय आने पर धन उनकी रक्षा करता है और संकट के समय धन ही सबसे बड़ा मित्र होता है। दोस्तों, Chanakya के अनुसार संकट के समय धन ही सच्चे मित्र की भूमिका निभाता है, इसलिए धन की बचत करनी चाहिए। भोग विलास पर धन व्यय करना ठीक नहीं होता। जो लोग धन का महत्व नहीं समझते, समय आने पर भी ऐसे लोगों को महत्व नहीं दिया जाता। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि इन फ्यूचर हमारी सभी वीडियोज़ को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही motivational, inspiring, life changing video के साथ। तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे Fearless.